अब ये में किदर आगया मैंने तो बॉटल एसकेप कर लिया आता है यार फिर क्यों क्या हुआ ये इतना असान ही आसे बच के जाना तुने स्रिफ खुद को काबिल साबीत किया है ये स्रिफ शुरुआत है असली जंग का वर्दी मैं क्यों और किसके लिए साबीत करना है ये दुनिया अपने अंतिन मो होटे हैं ड्रागन्स ने कुछ समय पहले इस दुनिया पे अपना कबजा कर लिया अगर उन्हें बक्त पर रोका नहीं गया तो सारे इंसान मारे जाएंगे इस दुनिया को एक ऐसी योधा की जोरुआत है जो ड्रागन्स से लड़कर दुनिया को बचा सके बहुता ऐसे स्र इस दुनिया को ड्रागन्स से कैसे बचा सकता है उसका जवाब तुझे अपनी आफ सपर में मिल जाएगा पहले खुद को बचाओ फिर ये दुनिया को बचाओ क्या क्या हो रहा है यार मेरे साथ यह क्रोकोडाइल है अरे यार इसकी कमी थी लो तो फिर मेरे बीचे पढ़ जाता है क्रोकोडाइल मेरा स्वागत करने के लिए तो मैं भागता हूँ एक safe area में भाई मुझे उससे जहां पर मैं सबसे पहला ट्री तोड़ता हूँ जास वाट इसके उपर physics करता है हां यहां यहां पर मुझे फिजिक्स वाले ट्री से कुछ ओक एकॉन मिलाता इसको मेरे को लगा शाहत का ने का सामान है बट फिर है पता चला सीड है आहां के physics वाले ट्री में से sapling नहीज मि हो जहां पर गलती की कोई गुंजा है इस नहीं और यहां पर मैं इत्ती छोटी छोटी गलती कर रहा हूं कोई ना लिए काम डाउन काम डाउन इसके बाद गलती नहीं होगा नहीं होगा के बाद गलती नहीं ही होगा और फिर मैं कुछ stone mine करता हूँ, stone mine करने के बाद stone का pickaxe, axe और sword बना लेता हूँ और फिर यहाँ पर मुझे एक watch tower दिखता है जिसको मुझे explore करना था तो यहाँ पर मैं पास थोड़े blocks कम रहते हैं तो इसकले में एक और tree chop down करता है, जो मेरे सर के उपर गिरता है और damage पड़ता है तो एक और interesting चीज़ पता चली, जहाँ पर physics के साथ trees में है, reality भी work करता है हाँ, आपके उपर गिरेगा तो damage भी देगा और खुद को injured करने के बाद यहाँ पर मुझे भी खान की जरुवत पड़ गए थी तो इसकले में थोड़ा सा explore करता हूँ और पोड़ी से ही दूर में मुझे techno blade मिल जाता है येस हमारे sewer भाई साब, इन sewer को मारने पर मुझे कुछ talos मिलते है हाँ, वो sewer का fat मिल रहा है, भाई, techno blade का fat मिल रहा है मेरे को तो उसका भी cook भी करना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैं गल्ती से खड़े में गिर जाता हूँ जहाँ पर मुझे कुछ coal मिलता है, और मैं थोड़ा सा coal mine करता ही हूँ कि एक और crocodile पीछे पड़ जाता है मेरे, इनको भाई आज स्वागत करके ही रहना है मेरा पर जैसे तैसे बचते बचाते मैं दूर भागता हूँ, और क्या देखता हूँ, वो crocodile, Michael Jackson के जैसे moonwalk कर रहा है अलगी चल रहा है इदर, अलगी चल रहा है इन लोग का दो तब तक मैं एक और crocodile मेरे पीछे पड़ गया, तो फटा फट में जो वाच टावर ता हूँ, और यहां से थोड़ा स्काउट करता हूँ तो मैं फटा फट जाता हूँ नीचे, कुछ cobblestone माइन करके, तुरन वाच टावर पे वापस से रश करता हूँ और furnace बनाके, खाना मेरा smelt करने दाल दे, smelt, cook करने दाल देता हूँ, yes cook करने दाल देता हूँ, cook करने के बाद, finally मैं बाच टावर के निचे के फ्लोर, explore करने जाता हूँ, जहां पे दो entry थी, और दोनु ही entry iron bar से बंदे थी, बट फिर मैं iron bar तोड़ता हूँ, और iron bar के सामने एक cake पड़वा रहता है, पता नी मेरे welcome के लिए रहेगा, और उसके side में फिर एक room रहता है, जहां पे मुझे furnace मिलता है, bed मिलता है, खालतु का furnace बनाया, बट कोई ना, एक सब भले दो, तो यहां पे furnace था, chest था, bed था, और flower pot भी था, पता नी क्यों चोरी किया उसको भी मैं पट कर लिया, चीक है, चोरी कर लिया उसको में, और फिर मैं अंदर और थोड़ा सा देखने जाता हूँ, और तभी एकदम से spider का आवाज आ जाता हूँ, इसको मैं देखके तो फ़ड़ा डर जाता हूँ, बट spider ही तो है, क्या कर लेगा, तो फिर मैं चले जाता हूँ, और और वहाँ पे एक chest मिला रहता है, जो पुरा खाली था और उसके just side में एक और room था, जिसके अंदर एक spawner था वो spawner को मैं फटाफट जाके पहले तोड़ देता हूँ और वहाँ के chest check करता हूँ, और वो भी खाली थे भाई मेरे साथ ऐसा क्यों होता है, bottle वाले इसमें trash मिल रहा था यहाँ पे chest ही पुरा खाली है, बट यह जो tower जितना पतला लग रहा था और ऐसा छोटा लग रहा था, यह बिल्कुल छोटा नहीं था इसके अंदर room के अंदर room के अंदर room थे यहाँ पे मैं थोड़ा सा आगे जाता हूँ ना, वहाँ पे एक और staircase निच्चे जाने का मिलता है और एक zombie फिर मेरे को मारने आता है, जिसको मैं मारता हूँ तो मुझे efficiency 2 का stone pickaxe मिलता है एक जगे zombie spawner था और एक जगे पता नहीं कुछ नहीं था, तो मैंने कुछ नहीं था, वही जगे पर जाना बेटर समझा आगे एक spawner मिलता है, जिसमें से अमीर zombie spawn होता है हाँ, यहाँ पे gold के armor के साथ zombie spawn हुआ रहता है और I guess यह थोड़ा सा strong zombie था, क्योंकि इसके पास pickaxe भी था तो इसके लिए मैं पीछे जा जाके उसको attack करता हूँ, मैं मरना नहीं चाहता था, भाई बिल्कुल नहीं मरना मेरको और उसके साथ और भी थोड़े से zombie spawn हो गए थे, तो मैं safer side रहने का try गया और ब्लॉक करके वो zombies को मार दिया, और यह सेट कुछ explore करने लाइक था नहीं, तो मैं फिर से जहां पर cake रखा वाथा था, वहाँ पर वापस जाता हूँ, क्योंकि वहाँ पर एक और gate था, जो कही तो जाता है, मेरको वह साइड भी थोड़ा सा explore करना था, तो इसके लिए मै यहाँ पर से टाइम वेस्ट हो रहा था, क्योंकि मेरको अभी XP की ज़रुवत भी नहीं थी, और मेरको एक safe area चाहिए था, तो मैं फिर side में से bookshelf ले ले लेता हूँ, और बहार निकल जाता हूँ, watch tower से बहार निकलते हैं, फिर से मैं explore करने के लिए वापस से निकल गया, क्य तो इसके लिए मैं फटाफर desert temple के अंदर चले जाता हूँ, वरना भाई मेरको भी वह destroy कर दालता था, बाजू में ही एक रिविन था, बहुत बड़ा रिविन था, और ठोड़ा देंजर लग रहा था, तो मैं यहाँ पर जाना सही नहीं समझा अभी के लिए, at is अभी के लि बाकी सब तो शायद कचरा ही था, दूसरे chest में आपे मेरको quick charge 2, golden apple, bone meal, gunpowder और manuscript, यह कुछ काम का मिला, पता निए यह क्या गरता है अभी, परोट नो, तीसरे chest के अंदर respiration 1, infinity मिल गया, oh my god, और बाकी जो भी था चीजे वो उसको मैं collect कर लेता हूँ, and last chest में आपे मुझे emerald, golden horse armor, और projectile protection 3 मिला, फिर मैं धीरे धीरे करके भार निकलता हूँ, भाई ध्यान से निकलना पड़ेगा, पता चला dragon मेरे पीछे पड़िया, पीछे क्या, भाई देख लिया तो मारी देगा मेरे को, हता मुदरीच, finish, and गुमते गुमते हाँ पे मुझे एक finally village मिल जाता है जहाँ पे मैं तुरन द्रश करता हूँ, बट village के पहले एक ravine होता है, जहाँ पे मैं जाता हूँ, और मुझे हाँ से total 44 iron मिल जाते है, और कुछ coal मिलता है, and कुछ mining के बाद यहाँ पे night time भी हो रहा था, तो फटा फट में tower up करके उपर आया, और village में जाके सबसे पहले सो गया, and morning को यहाँ पे मैंने बहुत सारे घर के chest लूट है, जहाँ पे मुझे खास तो कुछ मिला नहीं, but emerald और तीन pearl मिल गये, जो ठीक थी है, और साथी साथ मैंने हाँ पे सारे villagers के job चोरी कर लिये, पता नहीं क्यों करता हूँ, बट मज़ा आता है, and बहुत सारे haybells भी तो मतलब आने वाले कुछ टाइम तो मेरा खाने का problem solve हो गया, उसके बाद मैं एक गर सिलेक करता हूँ, और furnace और chest प्लेस करके उसमें iron smelt के लिए दाल देता हूँ, और फिर सारा सामान चेस्ट में रख देता हूँ, inventory फूल हो गया था है, इधर उदर फेकना पड़ रहा थ इसमें सामान था, उसको फटा फट लेके पीछे की साइट से निकल गया, तो मेरे लिए और डेंजर बन रहा था सिचुएशन, तो उसको अवाइड करने के लिए सबसे पहले में तूरंत उपन में सो गया, और मॉर्नी को यहाँ पर मैं विलेज के पीछे से भाग जाता हू बिचारे विलेजर्स, मेरे वज़े से सेक्रिफाइस करना पड़ा उन लोग को, यहाँ पर मैं आया नहीं था, तब तक इन लोग सेव थे आईगेस, अब कुछ तो सही लग रहा था, बट मेरे आते कुछ टाइम बाद ड्रागेंज ने अटेक कर दिया, क्या गरूँ फाइ थोड़ा सा आगे जाते ही, एक डेजर्ड रहता है, और उस डेजर्ड में डेजर्ड विलेज रहता है, जस्ट ये विलेज के बाजू में ही था, बट मेहाँ पर नहीं जाता है, क्योंकि अगर में यहाँ पर गया, और ये वाला विलेज भी अटैक होगी आ ड्रागन से, फ बट एक ghost attack कर देता है मेरे उपर यहाँ पर दिन में भी ghost है अन्म उसको avoid करके भागने का try करता हो बट वो ghost इतना fast था कि मेरे कुछ छोड़ी नहीं रहा था chase करी रहा था continuously और chase तो कर रहा था ठीक है बट यह multiply भी हो रहा था यहाँ पर एक ghost ना attack किया और फिर दो गया था तो मुझे इसको मारना ही पड़ता है ghost मारने के बाद मैं village के थोड़ा सा close जाता हूँ देखने के लिए कि क्या चल रहा है वहाँ पर और वो village already dragons attack हो चुका था यहाँ पर तो मैं गया भी नहीं था और अलड़ी अटाक हो चुका था तो महाँ से मैं निकल जाता हूँ और कुछी दूरी पर एक माउंटेन चड़ता हूँ जहां से मुझे एक dragon nest दिखता है लगिलिए उसमें dragon था नहीं और उसके opposite side एक dead dragon था उसका पूरा skeleton पड़ा हूँ आप तो मैं उसको कलेक करने चले जाता हूँ मैं सोचे हां से कुछ epic मिलेगा बड़ तो उसकी विलेजर से ये लोग ड्राइगन से बचने के लिए लोग ने अंडर बंकर ही बना दिया और एक चीज मुझा भी रहने के लिए जगा मिल गई थी अरे ऐसी जगा तो चाहिए थी मेरे को जहां पर मैं अंदर रह सकूँ बिना कोई टेंशन के यहां पर गोलम भी था जो मुझ मैं वापस सारे जो मेरा future का food source रहेगा उनको लाके मैं कैसे रखूंगा लोग ने वो भी खतम कर दिया मेरा tension मेरे रहने की जगे सिलेक करने के बाद में थोड़ा सा आगे की और जगे explore करने जाता हो और पहले ही रूम में एक विलेजर को जेल के अंदर बंद करके रखा था पता नहीं क्या crime किया था भाई इसने ऐसा शायद इसको imposter मान लिए थे क्योंकि इसका outfit थोड़ा सा अलग है ना विचारा डर के मारा इधर आ गया रहेगा क्या पता उसके विलेजर पे attack हो गया होगा उसकी विलेज ड्रागन ने destroy गर दी रहेगी sunny करना चाहिए और जगे select की थी ना मेरे घर के लिए वहाँ पे जाता हो सारे सामान chest में रख देता हूँ बट मेरे पास एक unique सा paper था जिसको manuscript बोलते है तो उसको में रख देता हूँ अभी के लिए इन्वेंटरी में में भी आगे जाके पदा चल जाए और मुझे यहाँ और भी chest बना दे थे बट यहाँ पे एक unique साथ building था जहाँ पे मैं जाता हूँ तो यहाँ पे एक lactan type कुछ तो रहता है जिसको मैं collect करता हूँ फिर chest open करता हूँ तो चार emeralds, shiny scales और और manuscript मिलते हैं इन्वाइड में पोडियम भी था जिसमें एक book था जिसको I guess book of monsters बोलते हैं जैसे ही मैं उसको collect करता हूँ एक dragon attack कर देता है मेरे उपर अपको यहाँ थे मैंने बोला थे एक dragon nest था जिसमें dragon नहीं था I guess यह वही ड्राइगन है जिसने मेरे उपर attack कर दिया भी बट मेरे पाँ यहाँ पर दो पल थे तो मैं पल करके एक्तम दूर भाग जाता हूँ उस dragon से बट मैं हाँ पर भूल गया था कि मैं village में जाऊंगा तो dragon attack कर देगा वही वहाँ मेरी लापर वाई की वज़े से village के उपर फिर से attack हो गया गया ड्राइगन तो गया बहुत लाइटनिंग ड्राइगन ड्राइगन फॉर्च और ड्राइगन एक के बारे में कुछ information मिली एंड फाइनली अब मेरे पास एक कुछ प्लैन ड्रेडी था जिससे कि मैं इस दुनिया को बचा सकता था तब सुनो मेरा प्लैन मैं यह सोचा था कि सबसे पहले मैं कुछ डाइम तो एक मुझे काव फाम भी चेह रहेगा और साथ ही साथ मैं पंकिन और वाटरमेलन भी प्लांट कर देता हूं इनकेस वो ट्रेडिंग के लिए काम आ जाए यह सब होने के बाद मैंने डिसाट किया कि एक पे मैं विलेजर हॉल जो था उसको भी एक्सपांड करूंगा वहा लेवल 5 फी म dłागं का नेस्ट मिलता है ओ शींटे विलेजर बहुत ज्यादा खत्रे में फोहँत ज्यादा खत्रें में उनके नीचे ही-टर रह रहा है शाहिद इसके लिए इन लोगमने आधि से ज्यादा बँंकर सिल कर के रखा है मुझे इस ड्रागन से इस विलेज को बॉटल चाहिए थी और मैं ड्राइगन का ब्लड लेके कुछ special armors भी बना सकता था उससे और यहां पर मैं fortune 3 और efficiency 4 यहां तो 5 का villager ढूण रहा था क्योंकि मुझे यहां पर अभी जल से जल पूरा diamond armor बनाना था और साथी साथ जब मैं यह villagers को ढूण रहा था मुझे एक अलग टाइप का villager मिला जो एक emerald के बनले टोटल 6 logs trade करता है समझे रहे मतलब यह अकेला बंदा सारे के सारे fletchers को गरीब करने वाला है और मेरा emerald का भी अभी tension गया तो इसलिए मैं फिर फटा फट इसके साथ बहुत ज़्यादा time trade करता हूँ और साथी साथ यहां पर मैं जो finally fortune 3 efficiency 4 का book भी मिल जाता है और साथी साथ यहां पर मैं farming पे भी ध्यान देता हूँ cow breeding पे भी ध्यान देता हूँ मेरे साथ एक बहुत गलत चीज हो जाती है मैं गलती से एक dragon nest के निचे आ जाता हूँ और आप तो जाता हूँ ठीके बट उड्रेगन भी उठ जाता है उड्रेगन एचले मैं मुझे हंट करने का try गर रहता है बट मैं फिर फटा फट विलेज में भाग जाता हूँ हाई बहुत पैनिक हो गया था बहुत जादा पैनिक हो गया था विलेज पहुचने के बाद मैं यहां पे बहुत डरा हुआ था कि अब यह dragon ढून ढून के मुझे यहां पे आएगा मारेगा villagers को मैं भी शायद मर जाओंगा तो मैं यह रिक्स नहीं लेना चाहता था मैं फटा-फट एक प्लान के साथ आना चाहता था और यह मैंने डिसाइड किया कि मैं फिर से उहां पे जाओंगा और उस dragon को दूसरी जागे लीड करके ले जाओंगा पूरा ट्राइ करूँगा मेरा कि ओ ड्राइगन को वहां से उपोजिट साइड लेके जाओं और फाइट करना पड़े तो फाइट कर लो मर गया तो मर गया भी पट में विलेजर्स को अभी रिक्स में नहीं दाल सकता था यही डिसाइड करके मैं वहां पर जाता हूँ बट वो ड्राइगन मिलता ही नहीं मुझे अचली मैं नीचे वेट कर रहा था कि वो ड्राइगन आके मुझे अटाक करे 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 बट नहीं आया तो मैंने डिसाइड कि चलो मैं उसके नेस्ट में चले जाता हूँ जब मैं नेस्ट के अंदर गया तो हाँ पे ड्राइगन था ही नहीं तो मैंने फटावट ओ पहले नेस्ट लाइट अप किया बाद में पता चलता है कि ओ ड्राइगन उपर उड़ गया उसको लगा कि मैं शायद उपर चले गया हूँ कि इधर तो पता नहीं क्या सोच रहा था पड़ो जमीन के भाहर निकल गया मुझे डूबने के लिए वेल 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 मैं भी बच गये विलेज़ भी बच गये और मेरे लिए यहाँ पर लॉटरी भी लग गई कैसे अब ही देखो आप मुझे यहाँ पर क्या क्या मिलता है पूरा ड्रागनेस लुटने के बाद यहाँ पर मेरे पास टूटल तीन डाइमन हेलमेट, चार डाइमन स्वार्ट, पाँच एंचांटेड, अच्छ अच्छे बूक्स, 12 गोल्ड ब्लॉक, 36 एमरल्ड यहाँ कुछ नहीं मिल गया था एक साथ पूरा जैकपॉर्ट मिल गया था क्योंकि अब मुझे डाइमन माइन करने की जरूरती नहीं है तो यहाँ पर मैं तीनो डाइमन हेलमेट कंबाइन करता हूँ जहाँ पर मुझे एक्वा इंफिनिटी, रेस्पिरेशन 2, अनब्रेकिंग 3 और मेंडिंग मिल जाता है और स्वाट कंबाइन करने पर नॉक बैक 2, अनब्रेकिंग 3 और शापनेस 3 मिल जाता है लास्ट में एक डाइमन का चेस्ट प्लेट बनाता हूँ क्योंकि मैं बास अभी तक आइरन का यूस कर रहा था decent armor हो गया था मेरा और अच्छा कासा weapons भी हो गया थे tools उसके बाद यहां पर मैं वही basic सा चीज क्या farming, cow breeding और more time villagers के साथ trade क्या बट मुझे और villagers चाहिए थे ताकि मैं और अच्छा अच्छा enchantments ले पाऊ बट मेरे पास bed की कमी हो रही थे तो फिर मैं भार जाता हूँ थोड़ा explore करने ताकि मैं कुछ wool लेक्या हूँ या तो कोई village मिल जा तो वहाँ से bed ले लो पूरा दिन explore करने के बाद मुझे यहाँ पर सिर्फ दो wool मिला और एक abandoned village जहाँ पर मैं विजिट करता हूँ और वहाँ का bed चोरी करके मैं सो जाता हूँ और morning होते हैं मैं आराम से लूटता हूँ सारी जगे को जब मेरा exploration चल रहा रहता है तब यह अजीब सा कुछ तो प्राणी मेरे उपर attack कर देता है पता नहीं क्या थे laser beams मार रहा था मिरे को इसको देखके तो ऐसा लग रहा था mutated मुर्गी है यह और इसने almost मुझे kill कर दिया था बढ़ मैं जैसे दैसे manage कर लेता हूँ इसको मारने का और तुरंद बज़के भागता हूँ यह कुछ danger चीज था यार यह और घर जाते समया मुझे कुछ तो पत्थर का बड़ा सा ऐसा pillar यह तो क्या है यह कुछ तो दिखता है जिसमें एक sword शायद से गाड़ा हुआ था तो मैं उसे देखने चले जाता हूँ जब मैं वहाँ पर पहुचता हूँ और वो sword उठाता हूँ oh my god 64 xp मिल जाता है पर xp चोड़ो मुझे एकदम से speed मिल जाती है मैं चेक करता हूँ यह क्या है तो पता चलता है यह Excalibur sword है King England का sword है वो और मैं worthy enough था कि वो sword में उठा सकूँ और मुझे अब और ज्यादा ध्यान देने की ज़रूरत थी क्योंकि अगर मैं unworthy हुआ आया तो मैंने फालतू में कुछ तो किया न मस्ती तो sword मेरे हाच से चले जाएगा मेरा बहुत problem होगा फिर दुनिया को बच्चाने में मैं यह चीज को अभी खोब बिल्कूल भी नहीं सकता था और इसका damage पता है कितना था 30 का damage था 30 बिल्ली अरे diamond sword का damage साथ का होता है इसका total 30 damage था और उपर से special effects दे रहा था तो मैं इस sword को पकड़ की तुरंद फटा फट पहले तो भागता हो घर की तरफ बट उस बिच मुझे वापस एक village मिल जाता है मुझे manuscript चाहता थोड़े से और informations के लिए हापे मैं गया village में और उसे लूटा लूटते लूटते मुझे पूरा दिन हो गया था तो फिर मैं वहापे ही सो जाता हूँ और next morning फिर भागता हूँ फटा फट घर की तरफ और luckily इस बार dragon ने भी attack नहीं किया इस village के उपर डर गए dragon हाँ देखा और फिर जो मेरा बेस्ट नरी था उसको मैं फिर और information कलेक करता हूँ उसमें information कलेक करने के बाद मैं बहुत टाइम पड़ता हूँ और इससे मेरे plans और भी जाधा strong हो रहे थे और अब मुझे यहाँ पर होप था कि मैं इस world को बचा सता हूँ information कलेक किया और पता चला कि इससे में विदर बोन का फार्म बना सकता हूँ और उसके बाद मैं जो इतने भी बैट मिलेते हो सारे प्लेस कर देता हूँ विलेजर के घर पर और एक एंचांटमेंट एरिया बनाता हूँ पर यह तो मैं भूली किया थे कि मेरे पास डाइमंड ही नहीं है एंचांटिंग टेबल बनाने के लिए ओ भाई क्या पोपट वाई बट मैं बनाओंगा मैं बनाओंगा इसलिए फिर मैं माइनिंग के लिए जाता हूँ जहाँ पर मुझे कुछ यूनिक से ब्ल्यू कलर के ओर्स मिले लास्ट मैं डाइमंड इसके लिए मैं यहाँ पर आया था गराने के बाद मैंने एक डाइमंड पैंड बनाया और वही बेसिक वाला काम किया आया फार्मिंग ब्रीडिंग अन्त्रेडिंग फिर एंचन्टिंग टेबल बनाया जो बहुत अजीफ सा था है यहां का एंचांटिंग करने का स्टाइल, मेरा ही स्टाइल बहुत सही है, जो विलेजर्स के साथ ट्रेड करने का बुक, फिर वो अजीप सा कोई तो ओर मिलाता ने, डियोडी करके ब्ल्यू डियोडी, तो उसका मैं एक्स बनाता हूं, क्योंकि I guess वो आइरन एक्स से थोड़ काम था वो करता हूं, उसके बाद मेरा जो एक्सकेलीबर स्वाड था, उसको थोड़ा सट करता हूं, क्या वो फायर रेजिस्टेंट है, येस वो फायर रेजिस्टेंट था, तो अब मैं बिना डर एक्स्पोरेशन कर सकता हूं, चूँकि Fire Dragon का तो Fire का डामेज पड़ेगा तो मैं एक्स्पोर करने चले जाता हूं, जहां पर मुझे एक रूइन पोर्टल मिलता है, जिसमें से दो गोल्ड ब्लॉक मिल जाते हैं, वहां से कुछी दूर एक बड़ा सा सी सर्पंट था, तो मैं सोता है क्यो ना, इस स्वाड को चेक करा जाए, एक डीमिन के सामने है, एजिली मार लिया इस सी सर्पंट को गए, है, सी सर्पंट को मारने पर कुछ मुझे उसके स्केल्स और दात मिले, पता नहीं क्या गरना है अभी उससे फिलाल तो, एजन एक्स्प्लोर करते करते रात हो चुका था, और रात को मैं एक फायर ड्रेगन के नेस्ट के पास आता फायर ड्रेगन मार दिया मैंने लेवल 3 का, बाई, इसीली मार दिया, मजा आगया ड्रेगन मार के, पहला ड्रेगन मारा था मैंने ये, और फिर मैं तुरंट सो जाता हूँ कि रात का समय था और बहुत सारे जॉंबी आटक कर रहे थे, और मौर्ण गोती ही मैं ड्रेगन के पास जाता हूँ और ये ड्रेगन मुझे एक भी स्केल्स नहीं देता अपने, पता नहीं क्यों, उसके बाद चेस्ट लूटता हूँ, जहां से मुझे अच्छा गासा लूट मिल जाता है, बहुत सारा गोल्ड, दो, डाइमंड, बोन, चेन, ऑपसिडियन, अब मैं बिना ट मुझे स्केल मिल गएते, और ग्रीन कलर के जो फायर ड्रागन को मारने के बाद थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ, यहां पर वार चल रहा रहता है, फायर वर्सिस लाइटनिंग ड्रागन का, जो फायर ड्रागन वो जीच जाता है, पता नहीं कैसे क्योंके लाइटनिंग जादा स्ट्रॉंग रहते हैं, बट मैं इस चीज का एड्वांटेज उठाता हूँ, और गुस के फायर ड्रागन को भी मार देता हूँ, फिर दोनोई ड्रागन का स्केल्स कलेक कर लेता हूँ, लाइटनिंग ड्रागन का थोड़ा सा हाट पड़ रहा था कलेक करने के लिए पता नहीं ऐसी जगे पे था शायद इसके लिए, मरा ही ऐसी जगे पे क्या गड़े, और उसके बाद मैं नेस्ट लुटता हूँ, जहां से मेरे को सेम सामान मिलता है, वो ही, गोल, आइरन, वो ही सब, बट हाँ, वो ही, अमेथिस्ट का एक कुछ तो उसका मिलता है, पता न ही क्या है वो, and next morning घर पहुचता हूँ, सारा सामान चेस्ट में रखता हूँ, और मेरा जो छोटा दोस्ता वो भी बड़ा हो गया था, और उसके बाद मेरा वो ही basic वाला काम करता हूँ, farming और breeding, और मेरे पास बहुत सारे manuscript भी हो चुके थे, तो finally मैं सारा knowledge जमा कर लेता अप अब मेरा plan एकदम perfect था, and अब मुझे कोई भी नहीं रोख सकता इस दुन्या को बचाने से, आन दो 500 जितने dragon आना चाहते है आने दो, अब मैं easily मार दूँगा, and इससे यहाद आया कि, आपको तो बता है, मैं भी यहाँ पर ड्राइगन वाले world में रह रहा हूँ, और उपर तो ड्राइगन आके पूराई destroy गर देगा, और यहाँ पर नीचे भी underground रह रहा हूँ, तो खुद का गर नहीं, विलेजर के घर पे रह रहा हूँ, तो बिल्ड तो कुछ कर नहीं सकता, but modify तो कर सकता हूँ, और इनोवेट तो कर सकता हूँ, तो इसकलिए फिर, यहाँ पर मै तो कर सकता हूँ, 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 तो कर सकता जब मैं विलेजर्स लोग का जो ऑफेस था उसको रिनोवेट कर रहेता हूँ तब मैंनो उसका डोर एचलो में ब्लॉक कर दिया रहता है उन लोगा सप्रेस देना चाहता था यार रेडी होने के बाद जब मैं गेट ओपन करता हूँ उन लोग क्या एक्साइटेट लग रहे थे यार पूरा एकदम नया फ्रेश जगे को देखके और उसके बाद मैं मेरा इंवेंटरी थोड़ा स्रॉट आउट करता हूँ और सबसे इंपोर्टन्ट मेरा बेसिक वाला काम कर देखो नजरा इसको मस लग रहा है ना इसमें हम लोग रिप्टाइट दा लेगे लॉयल्टी की तो शायद जरूवत ने क्यूंकि अपने बास ड्राइगन बो है हां और ड्राइगन बू से याद है मैंने उसमें इंफिनिटी की जो बुक थी एंचैन्मेंट में इली थी मे क्या देखता हो तिर से फायर और लाइटिंग ड्राइगन फाइट कर रहे एक नेस्ट के लिए एंदोनों हार जाते हैं लाइटिंग ड्राइगन को फायर ड्राइगन को मार दिया बट जो फायर लगा था लाइटिंग ड्राइगन को वो उसको भी मार दिया यहां पर में को और ड्राइगननीग नेश ता लाइटनिंग ड्राइगन का जहां पे मैं तूरंक घुच जाता हूं और मार देता हूं उसको भी लेवल 3 के ड्राइगन मेरे लिए बच्चे हो चुक है मारने के लिया आलाम से हंट करके मार से था हूं लाइटनिंग ड्राइगन थोड़े स्ट्रॉंग पड़ते बड़ ठीक है मार लेता हूं इतना भी हार्ड नहीं है गुमते गुमते मुझे एक और अंडेग्राउंड विलेज मिलता है जिसका इस बार वेल नहीं दिख रहा था पर एक बहुत गलच चीज लगी मुझे यहां पर इन लोग ने स्टेरकेस के नीचे खाना रखा है यह बहुत सारे विलेजर थे और थोड़ा ज्यादा एक्टिव था मेरा वाला जो वीलेज था हम पर भुछ गम विलेजर से बहुत सारे विलेजर भी थे तो यहां पर मैं उनलों के बेड वर चोहरी करने जादा नहीं बड़ में की प्रॉबलम भीजा है जब बहुन आऑए फ्यों से schपान आ रहता और जीघ्टम में ऐड़ाउंग, कीड़ देखता हूँ, यह एचल में कीड़े पूरे डेजर्ट में फैले हुए और बहुत आवास करते हैं, तो मैं सोचता हूँ इसको देखू क्या है, और आप इसको पकड़ भी सकते हूँ, और इसको थोड़ा ध्यान से देखने पर पता चलता है, तो मेरे दोस जैसा देखता है, Mr पापी, और देखो कैसा भाग रहा है मुझसे, वो भी ऐसा ही भागता है मुझसे, बहुत मारता हूँ, उसको में, पापी भाग माँ, तिर वो घर देगा मैं, वीचारा खुले पे सो रहा है तू, आजा, घर देता हूँ मैं, गर आने के बाद उसको मैं छोड़ देता पर पता निये किधर रहने चले गया, कुछ टाइम बाद से फिर वो घाया भी हो जाते हूँ, और कभी दिखता ही नहीं मेरो को ज्याद आएगी यार पापी तेरी बहुत याद आएगी और फाइनली मैं ड्रागन स्केल आर्मर बनाता हूँ, ओ माइग गाड का लग रहा है अब कुछ आया ना स्ट्रॉंग आर्मर हाथ में मेरे, और उसके बाद जो मेरा डाइमन आर्मर दा, जो इतने टाइम से मुझे प्रोटेक्ट करके चल रहा था, उसको आर्मर स्टैंड में प्लेस करने जाता हूँ, बट, नेवर दा माइंट बात में क्या करता हूँ, मैं का काउस को में ब्रीड करवाने जाता हूँ, यहाँ पर काउस की पॉपुलेशन इतनी ज्यादा बढ़ गई थी ना, कि भाई लोग सफोकेशन के वज़े से ही मर जा रहे थे इन लोग, तो अब टाइम आचुका है लूटिंग क्री का स्वर्ड यूज करने का, जिसके लिए म और बड़े मेरे, ताकि मैं और ज्यादा माउंट में जो मीट है प्रड्यूस कर पाऊं, अब इतना खदरनाक डेंजर आर्मर भी आ चुका है, ड्राइगन का, ट्राइगन का, तो बनता ही है न उसको, और ट्राइगन के उपर, तो इसकले में आपे फिर अभी ड्राइगन ह मिलता है, अरे यार मैं को रॉटन एक चाहिए था, पर नहीं मिलते हैं इन लोग से मुझे, वो एक बार पता नहीं मैं कैसे लग्की हो जाता हूं, और कुछ दिर बार मुझे यहापर ड्राइगन स्केलेटिन मिलता है, जिसका मैं बोन कले करके, फिर तूरंत सामने एक आजाता हूं, जब मैं चेस्ट में सारा सामहन राख रहा था था मैं रियालाइस करता हूं, मिल जे एक विदर बोन मिलाता, मिउटेटेड मूर्गी से, और मुझे एक विदर बोन चाहिए था, क्योंकि मैं पास ड्राइगन बोन ता हूं, ड्राइगन बोन पता है आप जो विदर बोन बार-बार ढूंडने का जो टेंशन था, वो चले गया, ब्रीडिंग बहुत जादे ट्रेडिंग करने के बाद, फाइनली मेरे पास इनाफ एमरल हो चुके थे, कि मैं टोटल चार प्रोटेक्शन 4 की बुक खरीच सकू, हाँ मुझे प्रोटेक्शन 4 की बु बोला भूल गया, फार्मिंग भी करता हो इस दिन को, फिर में डिसाइड करता हो क्यों ना मेरा जो ट्राइ किया जाए, क्योंकि यह थोड़ा सा अधर टाइप का तो ट्राइ करना तो बनता ही है, तो इसके लिए मैं बहुत सारी बुक्स लेता हो और उसे यूस करता हूं, बहुत सारी उसलेस मिरको एंचैन्मेंट मिली, बर्ट यहां पे मुझे पावर 4 मिली, जिसको मैंने बो में लगा दिया, अनब्रेकिंग 2 भी मिला, और में पास पहले भी एक अनब्रेकिंग का था और विलेजर भी था, तो कंबाइन करके अनब्रेकिंग 3 भी दाल लिया ब और ड्रैगन टेम करने के लिए और उसको लेवल 5 का बनाने के लिए मुझे बहुत सारे मीट चेह रहेगे, तहां पर मैं अपना फाइनली तब बड़ा काव फार्म को क्लियर गरता हूँ, नहीं पूरा क्लियर नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे आगे जाके आगे आगे आग ड्रागन को मारने का तो इसके लिए वुचो विलेच के निचे ट्रागन सो रहा था ब्लाक कलर का हूँ हाँ यहाँ पर मैं जाता हूँ अचलो मैं शाहँ जगह नी थी और मैं मैंशाफ के बीच में आता हूँ जहां पर एक्स्प्लोर करते है मुझे ड्रागन नेश दिखता है जैसे ड्रागन नेश दिखता है और ड्रागन उट जाता है ओ माय गाडड़ अब यह द्रागन शायद विलेज को डिस्ट्रोई करतेगा और में बहुत जादा पैनिको जाता हूँ तो फटाफट वहां से भाहर निकलता हूँ वेट करता हूँ द्रागन काने का बट ड्रागन आता ही नहीं है बहुत टाइम वेट करने पी तो मैं यहां स देजर्ट साइच जाता हूँ तो मेभी वहां पैर निकल जा इए लाइगा यहां से बाहर निकालिया तो बसाइड से भी आता है तो फिर मेर दिमांग में क्लिक हो तो मैं इस एक मोब था था टाइच कर गया हूँ में जाता हूँ रश कर्था बट बलेज यहीं श्क्त थे द्राइगन नेश है मैं यहाँ पर ड्राइगन नेश जाता हो फटाफट सारी जगे लाइट अप करता हो और जिते भी मॉप से सबको मारता हो बट उसमें से एक यूनीक मॉप मिलता है जिसका नाम ता ट्रोल अचुली में बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग था मेरे एक्स केलीब यहाँ पर मैं फाइट करने आया हो इतना कमजोर समझाएगा मुझे तो हुझे बहुत गुसा आगया तो मैं सीधा रश कर देता उसके उपपर एंड कुछ क्रिटिकल हीट के बाद ड्राइगन भी बहुत जादा डामेज करना स्टार्ट कर देता है यहाँ पर मुझे पूर देता ओ ड्राइगन को मैं उमाई गॉर्च लेवल फाइव ड्राइगन खतब उसके बाद यहां पर में थोड़ा सा काम डाउन होता हूं कि बहुत जादा पैनी को चुका तो लेवल फाइफ का ड्रागन था यार यह थोड़े टाइम बाद में आप फिर ड्रागन को कलेक करता हूं और मुझे इस ड्रागन से दो एग मिलता है लॉटरी लग गए बाइवन गेट वन फ्री उपर से एक और जैकपॉट क्योंकि मुझे यहां पे पूरा का पूरा ड्रागन नेस्ट विल गया था लूटने के लिए पर इससे पहले घर पे लाता हूं और मेरा लेजेंडरी ट्रोल एक्स ट्राइक करता हूं व्. गया रेड्रोप वह रहा है उसके बाद यहां पर में एक बड़ा सा नेधर पोर्टल बनाता हो इसको मुझे कुछ ने ड्रागन को हैच करने के लिए नेधर अले के बाद यहां पर में और में उवर वल्डमी तब एक मच्छर नेदर का टाक कर देता है मेरे उपर भाई बड़ा जाइंट मच्छर ता यार ये जिसको मैं मारने पर कुछ ब्लड का आर्क ड्रॉप करता है पता नहीं क्या चीज ता ये बागे जाके इससे कुछ गन बनता है पता नहीं आगे जाके देखे कि अभी के लिए छोड़ो इसको बट अभी के लिए मुझे यहां पर ब्लॉट करने के बाद अब मैं जाता हूँ ड्रागेन नेस्ट में क्योंकि भाई यहां पर तो क्या क्या लूट अने वाला है असली मर्या तो अब बाएगा पूरा लूटने के बाद जब मैं नेस्ट लूट के गर पर आ रहा था तब मैं देखता हूँ कि मेरा जो कॉपर अल्डेडी हैच हो चुका है और मुझे लगा कि टेम करने के लिए उसको खिलाना पड़ेगा तो मैं फटा फट जाता हूँ ड्रागेन बनाता हूँ और जो मेरा कॉपर ड्रागेन उसको खिलाता हूँ बट फिर भी मेरे कमांड में नहीं आ रहा था और में फिर तू बाद फाइफ का होगे तो अब क्या मस लगेगा उसके बाद इन दोनों को मैं मेरे घर पे लेके आता हूँ और एरिया ब्लॉक कर देता हूँ इन लोको कमांड नहीं हो रहा था तो फिर मैंने जो वह बुकता ना बेश्ट नरी उसको थोड़ा सा रीड किया और पता चला कि यहां प बहुत सारे बोडियम क्राफ करता हूँ ड्रागन को रखने के लिए ओविसली ड्रागन है वह चेस्ट में नहीं रख सकता उस चीज को में उसके लिए भी एक स्पेशल जगा होनी चाहिए ना यहां पर मेरे बाद अब एक ही ऑप्शन था यहां फिर मैं ब्राउन ड्रागन को लेवल फाइफ पर लेके जाओ यहां फिर ब्लैक ड्रागन को क्योंकि मैं दोनों भी ड्रागन को लेवल फाइफ पर अभी लेके जाना अफॉर्ड नहीं कर सकता भाई बहुत खाते हैं कच्छरे जैसा खाते इन लोग और मुझे इसके बाद आइज और लाइटनिंग ड और इंजोई करने दो और उसके बाद फिर मैं ड्रागन नेस जा तो क्योंकि मैं ड्रागन नेस अच्छे से लूटा नहीं था और मुहां पर मुझे कुछ लावा भी मिलाता जो मुझे स्मेल्टिंग के लिए काम आ सकता था अपर मेरे पास बहुत सारे जो काव बीफ ते उ पता नहीं क्या टाइप का ड्रागन यह स्वे ऐखा कर गुमता रहता है एकी जगे पर उड़ता रहता है और यह साथी साथ वह बुड़ा हो आदमी वापस से मिलता है और जो ट्रॉल ना उसन भी अपना एक्स ड्रॉप किया यह दो-दो हो चुके ते यार दू-दू रेर epic legendary item तहा मेरी पास सारा समाल जमा करके फिर मेरा पार रहता हूँ और जो मेरा Dragon है कोई डागन के क्यूट लग रहा है Dragon हो कुट लग रहा है वाओ हैना अब मुझे बनाना था Dragon Steel Armor जो Dragon Scale Armor से भी बहुत जयादा strong है यसे से परहे हैं मुझे Dragon Forge बनाना पड़ेगा ड्राइगन हंट करते हैं आपको याद होगा स्टार्टिंग के दो जो विलेज गया था वो मेरे वज़े से अटक वो चुके थे तो विलेजर्स का भी मैं इस बार रिवेंज लेता हूँ वह दोनों ड्राइगन को क्या दो देता हूँ है फाइनली मेरा रिवेंच कम्पलीट हुआ याद रखेगी ड्राइगन हंट करने के बाद यहां पर मेरा आर्मर आल्मोस्ट ऊड़िया था सब कुछ 1hp का हो गया था तो सबसे पहले मैं चार मेंडिंग खरीता हूँ और उसको कुछ निकलता नहीं फिर और मिलता है जुसको मैं प्लेस कर देता हूँ मेभी कि चलो इस बार मेरा रख और रख जाएन्ट होजाते और यह ज़मीन के अंदर से बीदर और उधर से निकलते बदाज़ा मेरे विलेजर को खा गया तो इसके लिए मैं बहुत जादा दूर ले और फिर इन लोग को केईज के अंदर ब्लॉक कर देता हूँ रिक्स नहीं लेना भाई बिल्कुल रिक्स नहीं लेना और इससे याद है कि मेरे पास लास्ट कुछ बचे कुछे बोन्स पड़ेते तो उसका मैं ड्रागन मिल बनाता हूँ और यह जो कॉपर ड्रागन उसको फीड करता हूँ कॉपर ड्रागन नहीं कॉपर ड्रागन नहीं अरे इसको मैंने नाम भी दिया हुआ था इसका नाम था एलिंटा हाँ किता मस नाम दिया हुआ है ना नाम करन के बाद जो मैंने ड्राइगन स्केल्स जमा कि वे थे उसका मैं फिर से फॉर्जब्रीक बनाता हूँ पर अब भी भी नहीं नहीं आफ था कितना एक्सपेंसिव है यह चीज बट उससे भी ज्यादा इंपोर्टन्ट मुझे एलिंडा को लेवल 5 पे लेके जाना है और मेरे पास यहां पर बोन्स अब खतम हो चुके तो मैं ड्राइगन मिल भी नहीं बना सकता था तो मैं फिगर आउट करने का ट्राइगर तो कि क्या बेस्ट वे रहेगा बोन्स जमा करनेगा क्योंके नाइट टाइम में आपे स्केलिटेन स्पॉन नहीं होते तीके उपर से ड्राइगन नेस से तो मिल तो रहा था मुझे कुछ बोन्स बट वे इनाफ नहीं दा मैं बहुत जादा पूरा ऐसा दुनिया का ड्राइगन और मेरे बास इतना टाइम था नहीं और सोसे तो फिर एक चीज याद आती है मुझे है कि मैं जब यहाँ पर आया था तब मुझे एक वाच टावर मिला था जिसके अंदर बहुत सारे स्पॉनर्स थे और मैंनो उसको अच्छे से एक्स्प्लोर किया नहीं था तो मेभी यहा पर पहुचा बहुत टाइम मैं एक्चली मैं एक्स्प्लोर किया बट मुझे स्कैलेटिन स्पॉनर कई भी मिल नहीं रहा था एंद फिर मैं तो सोचा थोड़ा सा और नीचे जाओ तो मुझे एक फॉर्ट्रेस दीखता है फॉर्ट्रेस तो नहीं था जिशाट फॉर्ट्रे ले लिए और साथी साथ मुझे कुछ डाइमंड्स मिल गए जिसको माइन करने पर टोटल 18 डाइमंड्स मिल गया ऐसा ही फ्रीफंड में बट जो चीज के लिए में आप आया था उद चीज तो मुझे मिली नहीं स्कैलेटिन स्पॉनर था नहीं तो फिर मैं डिसाइड कर तो तो करेगा उस चीज के उपर तो फिर यहां पर मैं बहुत दिन स्कैलेटिन फार्म गरता हूं और साथी साथ मुझे यहां पर विदर स्कैलेटिन का भी फार्म मिल जाता है जहां से मैं टोटल तीन विदर बोन ले लेता हूं और लास्ट में टोटल 10 टैग बोन्स के साथ न एक बता ना भूल गया कि मैंने दो ड्राइगन को भी हंट किया था एक जब मैं वाच्टावर ढून रहा था और एक जब मैं घर पर रिटन आ रहा था और हाँ पॉचने के टाइम पर सबसे पहले में है न मेरे दोनुप पैट्स को चेक कर रहा था जो क्रोकोडेल और देथ व और यह पर मैं थोड़ा से घर पर और रिनोवेशन करता हूँ जो मुझे रेट कलो के ब्रिक्स मिले तो बहुत पसंद आयते न मुझे तो मेरे फ्लोर पर लगाता हूँ अन उसके बाद जब मैं अब मेरा आर्मर स्टैंड लगा रहा रहता हूँ यह जो म्यूटेंटेड यह जोंकि अन उसक को फिड करके लेवल 5 का बनाने का क्योंकि यह बोंस की तो कमी थी नहीं और फुर भी इनाफ तो मेरे ड्रैगन को ले के जाता हूँ बाहर और जितना हो सकता था इतना मैं उसको किलाया और लेवल 5 ड्रैगन हो गया है ओ शीट इतना बड़ा लग रहा य अभी तो आइस और लाइटनिंग ड्रागेन को भी टेम करना है उपर से एक छोटा सा फायर ड्रागेन का भाई जो बैठा है उसको भी लेवल फाइफ का करना है क्या आर्मी बनने वाली है ओ नो बढ़ बिलीव नहीं कर सकता इस वोल्ड का नो इस बैठा के साथ गुमते गुमते फाइनली मुझे एक फायर ड्रागेन मिलता है जिसको पर बैठके ही मारने कर ट्राइगन तो बहुत ज़्यादा है तो फिर मैं उकर जाता हूँ ड्राइगन के उपर से और मार देता हूँ उसको और मेरे खाल से ये शायद इनाफ स्केल हो चुका था कि अब मैं फाइनली फॉर्ज बना पाऊ तो इसके लिए मैं घर पर आता हूँ फाइनल जो चार ब्रीक रहता है वो बना दा हूँ और भार जाके मेरा जो वो बुकता न किता उसको देख देख के एक फॉर्ज बनाने का ट्राइग करता हूँ बट बट बस एक ब्लॉक की कमी रह गए एक ब्लॉक के लिए मुझे अब फिर से ड्राइगन हंट कर रहे जाना पड़ेगा जब हम ड्राइगन हंटिंग कर रहे थे तब हमार उपर दो आइस ड्राइगन अटाक कर देते और आइस ड्राइगन सच में बहुत जादा स्ट्रॉंग है ये लेवल 3 के दे फिर भी इन लोगो डिफिकल्ट पड़ा मारने का बट स्टिल हम दोनों जैसे जैसे मैनेज कर लेते दोनों को मारने का और उसके स्केल्स जमा करने के बाद हम लोग गए फाइगन के हंटिंग के लिए मैं अलिंडा के उपर बैट के फाइट करने का ट्राइ गया चुकि बहुत जादा डिफिकल्ट है बहुत मतलब बहुत जादा डिफिकल्ट है तो मेरे काल से सबसे बेस्ट वे क्या रहेगा कि मैन इच्चे उतर के फाइट लू एन उसको हवा में से ही fight करने दू जिससे कि जमीन से भी damage पड़ेगा ड्रागेन को एन हवा से भी एन एकदम must strategy तब यही strategy हम use करेगे हर एक fight के लिए एन दो fire dragon हंडाउन करने के बाद हम लोग पहुचे मैसा बायम जहाँ पर हमारा सबसी पहली बार encounter होता है अभी के लिए बट छोड़ो अब मेरा main problem था कि मुझे dragon blood भी जमा करना है dragon skill तो करना ही था forge के लिए बट forge बनने का मतलब ही क्या जब तुमारे पास bloody ना और आर्मरी ना बना पाओ तो मैं इसके फिर अभी निकल दा तो dragon के blood के लिए and finally बहुत time dragon hunting के बाद हमारे पास टोटल थर्टी फायर ड्रागन ब्लर्ड था भाई ड्रागन स्लेयर बन गया था यह वक्त पे तो अब मैं हर जगे से ड्रागन ही ड्रागन मार रहा हूं and मेरा forge machine भी अब complete हो गया मतलब अब बनेगा ड्रागन स्टील आर्मर और बी ज़्यादा स्ट्रॉंग टोटल चौथा आर्मर होगा मेरा यह चौथा आर्मर ओ भाई और यह सबसे स्ट्रॉंगेस्ट आर्मर होगा बहुत मसाने वाला है and फिर इसी के साथ अलेंटा को अपने काम पे लगा देता हूं क्योंकि मेरा पर मेरे बास बहुत सार आईरन था तो मैं इसका आईरन ब्लॉक बनाता हो and मेरे अलेंटा के लिए अपर मैंने पूरा ड्रागन आर्मर बना लिया था उसका हैड उसका नैक उसका जो बैक उसकी टेल and उसके बाद मैंने आपे का उसको भी थोड़ा सा ब्रीड करवाया और उसके भाई को में उपर लेका है दिखाने के लिए के ड्रागन फॉर्ज आर्मर कैसे बनता है अंगेस्ट आर्मर एवर ओ माई गॉड ओ शिए विट एक्स कैलिबर तो और भी ज्यादा खतरनाग लग रहता यह जो मेरा पूराना स्केल आर्मर था उसको मैं हाँ पर जो अपना स्टैंड रहता है उसके उपर लगा दिया उसको भी बहुत बड़ा रिस्पेक्ट क्योंकि उसने बहुत ज्यादा हेल्प किये मेरी जर्नी बहुत खतरनाग रही है यार बहुत एडवेंचरस बड़ जर्नी इहां पर खतम नहीं हुई क्योंकि अब इससे भी ज्यादा डेंजर और कुछ खतरनाक होने वाला है मैं जब तक वर्द्यू तब तक ही इस वार्ड मेरे साथ रहेगा तो इसके लिए फिर में यहां पर पूरा आर्मार एंचांट कर लेता हूँ मेरे पूरे आर्मार में प्रोडेक्शन 4 लग चुका था और हेलमेट पैकवार इंफिनिटी और अब में stronger than ever हो चुका था और एलन टिना मेरे साथ तो तो कोई रोग भी नहीं सकता अब मुझे तो इसके लिए मैं आइस ड्रागन के हंटिंग के लिए निकल जाता हूँ हाँ इस बार लेवल 3 ने लेवल 5 का और मुझे उससे एग चाहिए ता कि मैं अब खुद का एग आइस ड्रागन बना पाऊ और लेवल 5 का आइस ड्रागन ढूंटे ढूंटे यहाँ पर लेवल 3 के कुछ आइस ड्रागन के साथ भी हमारा फाइट हुआ fire dragons के साथ भी fight हुआ but उन लोग को अभी हमने easily take down कर दिया बोला ना मैं बहुत जादा strong हो चुके हैं और शायद इसके लिए level 5 का ice dragon किदर दूर जाके सोग या है तो कि हम लोग बहुत जाला time ढून रहे थे ice biome कि इदर भी नहीं मिल रहा था कि उदर भी नहीं मिल रहा था हम लोग को but बहुत time search करने के बाद finally एक ice biome मिला and वहाँ पर उतरते ही मैं तूरं फटा फट ice dragon ढूणने लग गया level 5 का मेरको नहीं चाहिए फिर से भाग जा और मैं इदर पकड़ा पकड़ी का game खेलू या पर बहुत जारा time mining करने के बाद finally मुझे कुछ zombies की आवाज आने लगती है तो मैं वह उस आवाज को follow करते करते एक dragon nest तक पहुच जाता हूँ और वो भी ice का level 5 female dragon के nest पहुच जाता हूँ oh shit what the hell या ice dragon क्या danger लग रहा है मैं थोड़ा सा डर गया था भी क्योंकि बहुत जादा बड़ा था और देखने में तो dangerous था मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूँ वो ice dragon एकदम से उठके मेरे उपर sudden attack कर देता है उसको मेरा planning आगेस पहले सी पता था तो उसने मुझे तूरण जमीन के निच्चे धका दिया और मुझे freeze करकर के bedrock तक पूरा गुसा दिया और मैं यहां से hill भी नहीं पा रहा था और जैसे मैं वो spikes तोड़ रहा था आइस बाले spikes तूरण दूसरे spikes वहां पर डाल दे रही थी वो बहुत जादा hard हो गया था और मैं almost low हो गया था याइस जागन को पता था मेरे पास Excalibur Sword है तो उसने पहले से ही planning करके रखा था पर शाद उसको यह नहीं पता था कि मेरे साथ Alan Tina है जब तक मैं यहां पर खुद एसकेप कर रहा था और मेरे उपर वो बीजी थी तब तक Alan Tina नो इसको पूरा खतम कर दिया मार दिया और मैं बज गया ओ नू बहुत डेंजर फाइट था यह फाइट का मैं तो यह पर फाइट ही नहीं पाया मैं देख तक नहीं पाया मैं यह पर मरने ही वाला था आइस ड्रागेन टेंजर कितना भी स्ट्राउंग बन जा बहुत ज़्यादा हाडे मारना उसको बहुत ज़्यादा हाडे मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मैंना Alan Tina को टेम किया और उसको साथ में लेके आया वरना तो मैं यह पर खतम हो गया रहता और यह वर्ल्ड को बच्चा भी नहीं पाता था हाँ से मुझे बहुत सारे ड्रागेन स्केल्स भी मिलते और आइस ड्रागेन एक भी मिल जाता है और उसके जस्ट बात मैं थोड़ा सा नेस्ट लूट लेता हूँ पता है ना लूट ना दो हमारे रूल में लिखा हुआ है बट यहाँ पर कुछ वैसे तो खास मिला नहीं तो फिर इसके लिए मैं ऐलन्टा के उपर बैट के जमिन तोड के घर के लिए निकल जाता हूँ बट यहाँ जैसे हम लोग गर पोचते हैं एक ब्लाक फायर ड्रागन हमार उबर अटक कर देता है बट लेवल 3 का था तो इसको तो मार देते हैं बट चाहँ धे ड्रागन स्पाई कर रहा था हमारे इंफोर्मेशन करने का ट्राइगर रहा है पता नहीं मार दिया क्या इंफोर्मेशन देगा है और मुझे यहां पर टोटल पांच बॉटल ब्लॉड मिला ता फायर ड्रागन का जिसको मैं फॉर्ज में रख देता हूँ अपना काम गरने को अब टाइम आ चुका हमारे आइस ड्रागन को हैच करनेगा तो मैं थोड़ी सी रिसेच करता हम स्थिट करता हम और पता लगा हो कि वह आ स्ट्रागन के लिगा थना conserv Irma संट अगलिए को हैच आ चॉने के लिए और तब तक मैं मेरा बाकी सारा काम ख़तेम नहीं करता हो इंग अभ तक मैं कर रहते हो काम कर रहता हो तब तक मैं म्यर आ इसड्रागन लिद गो Stevens क्ह क्या पिक नाम है एन इसी बीच हमारे गोलम भाई जॉम्बी को इन्वाइट करते थोड़ा आइस ड्रागन देखने के लिए जब तक लीफ रॉस्ट के लिए सारा खाना कुको रहा था मैं भार आता हूँ थोड़ा सा ट्री चॉप करने के लिए क्यूंकि मेरे को थोड़े से चाहिए थे और उसी बीच मुझे रकुन डॉक मिलता है जिसको मैं गोल्डन कैरेट देता हूँ तो बंदा मेरे उपर ट्रस्ट नहीं घरता वो जाता है नदी में वो जो कैरेट उसको दोता है और खाता है सीरियसली में यहां पर वर्ल्ड बचा रहा और उसको धोड़ा सा और तब तक मैं यहां पे भूत छारा का छारा खाना कुक हो चुगा था तो मैं ब्हुत सारा ड्रैगन मिल बनाता हूँ और लीफ रोस्ट और एलेटा के भाई को भार लेके जाता ऊँ़ जो अनुनों से भार निकलता हूँ और जो मेरा लीफ रोस्ट उसको फीड करता और मेरे शोल्डर पे छोटा fire dragon क्या मस लग रहा है कितना खतर ना के और यह यहाँ पे खतम नहीं हुआ क्योंकि इसमें एक चीज अभी भी missing है इसमें lightning dragon आना बच्चा है अभी तक lightning dragon आने के बाद तो दो भाई अता बहुत जादा excited हूँ इस चीज के लिए मैं अब घर जाते जाते मुझे Mr. Papi भी मिल जाता है वो भाई बचके कैसे बाहरा आ गया ता यह पर फिर से इस बार मैं जब उसको नीचे रखता हूँ तो मुझे भाग जाता है दूर बहुत घंदा दोस्त है यार मेरा उसको बहुत ट्राइ करता हूँ पकड़ने का पर बहुत जादा फास्ता है यार पापी तू छोड़ो जान दिया दिर को माफ किया नेक्स टाइम लेके जाओँगा अन मेरे बास बहुत सारा आइरन था तो फिर मेरे लीफ रोस्ट को आइरन आर्मर पैनाता हूँ और राइड में निकलता हूँ फर्स टाइम अचलो मैं राइड में नहीं मुझे हाँ पर थोड़े से और थोड़े नहीं बहुत सारे बोन्स चाहिए थे अपने लाइटनिंग ड्रागन के लिए मैं पहले से प्रिपेड रहना चाहता था जैसी एग मिला तूरंद लेवल फाइफ का लाइटनिंग ड्रागन मज़ा जाएगा है की नहीं और उपर से एलेंटा ने भी बहुत ज्यादा फाइट किया और बहुत मैनत किया तो उसको रेश्ट दे दिया मैंने और बहुत दिन फामिंग करने के बाद यहां पर मेरे बाद अल्मोस्ट ग्यारा स्टैक्स बोन्स हो गए थे और मैंने 16 विधर बोन्स भी कलेक कर लिए क्योंकि यहां पर मेरे जितने भी टूल्स और वेपन्स बनाने रहे गये उसके लिए यहां पर विधर बोन्स लगते लगते हैं इसके लिए 16 विधर बोन्स भी मैंने कलेक कर दियो और फिर ली फ्रॉस्ट को निकाला डंजन में और जमीन भाड़के निकल गया घर के लिए हम लोग जब घर पे जा रहे रहते तो बहुत बड़ा फायर ड्रागन हमार उपर अटक कर देता है यह लेवल 3 का तो हम लोग माइनिंग कर रहे थे डाइमांड के लिए एक ड्रागन निकल दिया था जमीन खोद के भार यह वही ड्रागन है अब जाके मिला है क्या भूंदू है पर सच में बहुत ज्यादा श्रॉंग था वो टाइम पर अगर मुझे ढून लेता था तो मैं ग्यारेंटी मरता नसीब मेरा नसीब बज गया अंगर बाच के सबसे पहले मैंने आइरन पिकाक्स और एक्स क्राफ्ट किया हाँ यही दो चीज बची थी और इसी के साथ मेरा पूरा फार ड्रागन सैट कंप्लिट हुआ जो इंपोर्टन इंपोर्टन चीज थी वो मैंने बना ली थी मैं उस अप और ब्युद्ध अब और मज़़ाने वाला यह रिविन मिल थे महां पर में जंप मर्के ड्रागन को ढुनना स्टनु genuine mining करते करते बट dragon तो नहीं मिलता बट एक mine shaft मिल जाता है जहाँ पर मैं explore करना start करता हूँ explore इसके लिए करता हूँ क्योंकि आपको याद होगा कि जब मैंना fire dragon मारा था वहाँ से mine shaft connected थी और शायद यहाँ से भी मुझे कोई dragon nest मिल जाए lightning dragon का बट टाइम गुमने के बाद मुझे एक भी nest नहीं मिलता बट lightning dragon का जो फेवरेट और है वो जो purple color का वो मिल जाता है जिससे की मुझे हाँ पर हिंट मिल गिया था कि dragon nest आजपास ही और मैं डिक करना start कर देता हूँ राडबली and guess what मुझे nest मिल जाता है lightning dragon का इसके लिए मैं एलेंडा के साथ जमिन खोद के भाहर आ जाता हूँ भाहर आते ही सबसे बहले एलेंडा को escorting पे दालता हूँ पिली फ्रॉस को होन से भाहर निकाल कि उसको भी escorting पे दालता हूँ बट unfortunately यहाँ पे बहुत बड़ा scam हो जाता है यह level 5 का dragon था ही नहीं यह level 4 का dragon था जिसने egg drop नहीं किया इतना बड़ा दोका कोई ना हम फिर से हंट करेंगे lightning dragon को yes हम कुछ भी हो जाए lightning dragon का egg लेके ही रहेगे बट उससे पहले मैं पूरा का पूरा nest loot लेता है और जहां से मुझे बहुत सरे diamond के armor मिलते है और मैं उसको फटावट अपने घर पे रखके आजाता हूँ लास्ट टाम हमने माइंशाफ्ट के उपर लग ट्राई किया था तो इस बार मैं डिसाइड करता हूँ लेवल 3 के lightning dragon के nest पे ट्राई करता हूँ यहां से मैं निचे डिक करके जाता हूँ थोड़ा सा आगे फिर और डिक करता हूँ तो मुझे एक रिविन मिलता है और रिविन से lightning dragon का nest connected था यह तो और इजीली मिल गया रहे तो मैं फटावट nest के यहाँ पे भागता हूँ tower up करके और वहां से डिक करके दिखता हूँ तो यह level 5 का lightning dragon था इस बार no scam finally lightning dragon मिल जाएगा तो मैं फिर से मेरे dragon bow से 2 arrow मारता हूँ leaf frost को निकालता हूँ उसके उपर ride करके फटाफट जमीन के भार आता हूँ दोनों ही dragon को escorting पे डालके fight के लिए ready हो जाता हूँ और क्या entry मारी यह lightning dragon है मैं फिर तूरण रश करता हूँ मेरे excalibur sword के साथ उसको attack करने के लिए बट lightning dragon हवा में चले जाता है तो मैं मेरा dragon bow निकालता हूँ उसको मारने के लिए बट मेरे सारे के सारे arrows मेरे ही dragon पे लग रहे थे फाइनली मुझे lightning dragon का एग मिलने वाला था क्यों मैं फटाफट mountain के उपर जाता हूँ dragon को collect करता हूँ और एग नहीं मिलता यह level 5 का male dragon था दो का फिर से ता खराब नसीब हो सकता है कितना खराब नसीब फिर मैं गर जाता हूँ dragon meal बनाता हूँ कुछ क्योंकि मेरे dragon fight करते करते थोड़े से कमजोर हो गए थे तो उनको heal करता हूँ और इस बार में जो dragon मारा था lightning dragon उसके nest में जाके digging स्टार्ट कर देता हूँ मेभी वहाँ से कुछ मिल जाए and yes यहाँ से dig करते करते है मुझे माइंशाफ मिलता है फिर से माइंशाफ and माइंशाफ गुमते गुमते dragon nest सारे के सारे dragon nest माइंशाफ से connected क्यों है रहे जो भी हो मैं कंप्लेंट नहीं करूंगा मुझे तो nest मिल गया और यह five का भी था और शायद female dragon भी था लाइटनिंग ड्रागन बाद में थोड़ा साइड में देखके बता चलता है वाह ड्रागन तो सो रहा है इदर वो मरने वाला है आज और इनको सोनी की पड़ी है और फिर मैं जैसे ही पास में जाता हूँ उड़ जाता है मैं कुछ critical hits देता हूँ फिर वो हवा में चले जाता है और बाकी तो आपको पते आगे का काम मेरे है दोनुर ड्रागन ही कर लेगे क्या खतरनक ट्रीनिंग दी हुए इन लोको मैंने एक बार जाड होना चेह इन ड्रागन के लिए अब टाइम आ चुका था देखने के लिए कि यह यह ड्रागन एक देता है कि नहीं प्लीज गाट प्लीज दे देना इस पर तो दे देना तीसरा लाइटनिंग ड्रागन से फाइट कर रहा हूँ मैं जैसे ड्रागन को कलेक करता हूँ और इंवेंटरी ओपन करता हूँ मेरे को अग दिखता नहीं पता नहीं यार क्यों बट हलका सा यहाँ पर मेरे को कुछ बोन्स मिसिंग लग रहे थे तो मैं थोड़ा सा आसपास घूमता हूँ और मुझे ड्रागन एक मिल जाता है पता नहीं कैसे क्या मेरे कुछ समझ में नहीं आया कहां पर गिरा हुआ थे ड्रागन एक जहां जो मुझे दिखा नहीं बट मिल गया ड्रागन एक फाइनली मिल गया ड्रागन एक लाइटनिंग ड्रागन का और मैं अब लाइटनिंग ड्रागन भी टेम कर सकता हूँ तो जल्दी में फटाफट गर पे आता हूँ और घर पे आने के बाद थोड़ा सा dragon egg के बारे में पढ़ाई करता हूँ और पढ़ाई करने में पता चलता है कि यह lightning dragon egg सिफ बारिश में हैच हो सकता है तो इसके लिए मैं भार जाके एक अच्छा सा पोडियम बनाता हूँ उसके लिए क्योंकि आपको बता है बारिश कभी भी आ सकता है और मैं पूरा टाइम यह पे वेट नहीं कर सकता हूँ उसके बाद विलेश के अंदर आने के एंट्री को भी मैं थोड़ा सा चेंज करता हूँ क्योंकि थोड़ा सा बोरिंग लग रहा था और जस्ट बाद थोड़े से काउस को मैं ब्रीड करवाता हूँ और फिर बचे कुछे स्केल्स जो थे मेरे पास फायर ड्रागन के उसका मैं सारा आर्मर बनाता हूँ इससे यह होगा कि मेरा एंट्री भी अच्छा सा लगेगा और सारे आर्मर अल्री रेडी रहेगी है बारिश के वेदर के टाइम उसके जाष्ट बात में रियलाइस करता हूँ किता बड़ा ड़म हूँ मैं मैं डेजर्ट में हूँ मैंने डेजर्ट में रखा हुआ इस एक को जहां पे बारिश ही होती और मैं आगे वाले जो ग्रीन कलर का फॉरेश था वहाँ पे जाता हूँ चेक करने का बारिश हो रहा है और हो रहा रहता है मैं क्या ड़ुमनेस दिखाए मेन ने कुछ नहीं देखा है कुछ नहीं देखा है आसा हम लोग समझ के चलते कि मैं पहली बार आग रखने जा रहो बारीश मैं पहली बारीश हो रही है कोई कमेंड में यह तो डब नहीं लिखेगा इस सच्छा काम करें ओको यह यॉर Two-Talk स्मार्टनेस दिखाना के बाद अब मैं थोड़ा सा और स्मार्ट बनता हूँ और पूरा का पूरा दिन मैं टिसी यहां पे ट्रीज चॉप करता हूँ पता नी शायद मेरे को एमरेल्ड की जरूरती थी पता नी आये देखते हैं आप मैं पूरा दिन जो भी आसपास के एरिया इसको लाइट भी करता हूँ सारे के सारे टीज भी चॉप कर लेता हूँ अरे कितना जॉम्बी स्पॉन हो रहा था परेशान कर दिया मेरे को यार इन लोग नहीं अर मैं घर पर आया था थोड़ा इंवेंट्री खाली करने के लिए मेरा और उपर से मुझे अभी लाइक्नि जीच के स्पिन हो होके सबको मार रहा था वैल तो मैं इसको थोड़ा सा इसा पास जाता हूँ इसको चेक करने के लिए मुझे पर अटाक कर रहा है नहीं करता मैंने यहां पर खुद का क्रोकोडाइल भी टेम कर लिया था जो बाहर से मुझे ब्रोटैक कर रहा था ओ शिट क मस्त लग रहे दो इसका मनलब मैं और भी शायद क्रोकोडाइल अभी टेम करूंगा नहीं बंदी बात है अगर क्रोकडाइल ने अटक किया और मेरे को छोड़ा नीतों में मारेगा हाँ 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 यह चलेगा फिट तो 50-50 बहुत हुआ मस्ती यहां पर थोड़ा से काम कर ल उससे पहले सबसे जदा इंपॉर्डन अब मुझे बना दा था ड्रागन स्टील आर्मर वो भी आइस ड्रागन का अपने ली फ्रोस्ट का तो इसके लिए यहां पर मैं निकल जाता है आलेंटा के साथ आइस ड्रागन हंट करने के लिए और यह रहा आपके लिए क्विग को दोते हुए तो क्विध के लुड़ का इसाथ एंपॉर्ण वहां पaraket ङॉए एक चीज मिसिंग थी वो थी आइस ड्राइगन ब्लॉड and well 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 here it is नत जोते सानु हों इतने सारे आईजद्राइगन को टेकडाउन करने के बाद यहाँ पर येस इतना वेट करवाया इतना वेट करवाया ना इसने शिट बट आ गया और अब हमारे पास तीन ऐलिमेंटल ड्राइगन्स है लाइंग फायर एंड आइस बट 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 ये खतम नहीं हुआ अभी इसको लेवल फाइफ पे लेके जाना है और लाइटनिंग ड्राइग इसका बहुत सारा Dragon मिल बनाके मेरे जो Lightning Dragon उसको Feed करता हूँ और मेरा Lightning Dragon 74 Days का तो अलरेडी हो चुका था बस थोड़ी सी और देर और सारा खाना कुक हो जाएगा और Level 5 का Lightning Dragon Oh my god बहुत ज्यादा मज़ाने वाला है सोचो 3 ओट्रइगन मेरे साथ में लाइन में खड़े लेवल 5K और हां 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 हमार पास ब्लैक ड्रैगन भी तो है kok fire वाला इसका मलाला टोटल चाहार ड्रैगन लेवल 5K ओ भाई और हां अभी तो lightning dragon का भी armor बनाना है lightning steel dragon armor पड़ो उसके लिए मुझे बहुत सार अभी lightning dragon से भी fight करना है कर लेता हूँ और मेरे थोड़ी से एकस्पी भी गवा लेता हूँ क्या रहूंगा इतना एकस्पी का मैं इससे अचा कुछ बुक्स मिल जाए अच्छी खासी तो एंड येस बहुत सारी बुक्स भी मिल जाती है मुझे अच्छी खासी जैसे मेरा सारा एंचेंटिंग खादम हो जाता है तब तक मेरा सारा खाना भी कुखो चुगा था तो बस चलो अभी लेवल फाइव का लाइटिंग ड्राइगन करने और सारा ड्राइगन मिल खिनाने के बाद पच्छे करता हूँ मेरे लाइटिंग ड्राइगन का लेवल और स्कैम हो गया फि वो फुली गए हमारा ize Dragon का Steel Armor हाँ पूरा का पूरा पूरा फॉर्च में वो रेडी हो चुका था तो मैं फटाफट से सारा Inget करता हो अब ते घर पे जाता हो और पूरा ize Dragon का Steel Armor क्राफ्ट करता हो उसका pickaxe, axe, sword and यहाँ पे मेरा उसका भी पूरा का पूरा set complaint और यह तो fire dragon की steel armor से भी ज्यादा awesome लग रहा था यार इसको भी मैं आगे जाके use करूँगा बट अब भी के लिए मेरे fire dragon steel armor के साथ इस टिक रहूँगा क्योंकि उसमें बहुत अच्छ enchantment से और में पास इतना emerald भी नहीं है कि इसमें लगा पाऊँ बट देखो क्या awesome लग रहा है यार क्या awesome लग रहा है इसको तो use करना ही पड़ेगा और use भी करेगे guys हम लोग आगे जाके guarantee और हाँ एक और चीज़ यहां पर मैं enchantment कर रहा था पता है आपको तो आपर मैं बोला तो बहुत अच्छी जी books मिलीती तो इसके लिए यहां पर मैं मेरे जो fire dragon armor था उसका जो helmet था उसमें respiration लगा तो फिर ice dragon का जो pickaxe था उसमें unbreaking 3 और efficiency 4 लगा तो और यह pickaxe को मैं use करूंगा time to say bye bye to our diamond वाला pickaxe बुरा लगा बट क्या अगर अपगरेड करना भी तो important है और पूरा dragon armor में और diamond का pickaxe यूज करूंगा शोभान देता है मज़ा नहीं आता अन्विर याप में बस production 4 का भी एक enchantment था तो अपना जो dragon लेवल 5 का हुआ नहीं बोन की कमी है बोन तो फार्म करना ही पड़ेगा अब तो हाँ से मिल जाएगा xp फिर कर लेगा enchant कोई problem नहीं और फिर मेरा जो ice dragon का steel armor था उसको armor stand में लगा के और जो tools है उसको podium में रखके निकल जाता हो lightning dragon hunt कर ले कि मुझे उसका भी अभी steel armor चाहिए सब का steel armor बनाएगे और strongest बनेगे और इस पूरी वर्ड को बचाएगे और इतने सारे dragons को मारने के बाद finally मेरे पास enough blood और skills हो चुके दे जिससे कि मैं मेरा forge भी complete कर पाऊ और lightning dragon steel armor भी बना पाऊ तो इसी खुशी के महौल में मैं सारे dragons को अपने भार निगालता हूँ lightning dragon का forge complete करता हूँ और अपने lightning dragon को बिठा देता हूँ उसको काम करने के लिए और हाँ ये क्या कब से lightning dragon लगा के रखा है उसको मैंने नाम भी दिया हुआ था उसका नाम था सर्कीट क्यूंकि सबसे पावर्फुल ड्रागन था तो यूनिक नाम भी दोना चाहिए तो इसके लिए मैं उसका मुन्ना भाय और वो मेरा सरी और हाँ एक और चीज़ मेरा जो आइस होगा वो क्या करेगा और फिर जब तक सर्कीट अपना काम कर रहे तब तक यहां पर मैं जितने भी एक्स्टा ड्रागन स्केल्स के ब्लॉक थे उसको मैं घर पे लेके जाता हूँ और वहां पे प्लेस कर देता हूँ इतने स्ट्रॉंग ब्लॉक से ऐसे ही तो चेस्ट में र क्या मस लग रहा है तीन लेवल फाइफ के ड्रागन और फिर एक लेवल वन का ड्रागन मेरे शोल्डर पे यही चीज़ के लिए तो इतना वेट कर रहे तो इधर तक आये हम लोग घतरना डेंजर क्या नो वर्ड्स कुछ वर्ड्स ही नहीं है बट इसमें एक और चीज आड होनी है छोट्टू सा ड्रागन को भी लेवल फाइफ पे लेके जाना है कि नहीं हम लोग को तो इसके लिए फिर यहां पर में दूसके लिए प्रिपेरेशन स्टार्ट करते तो कुछ का उसको ब्रीड करता हूँ उसके बाद यहां पर जो मेरा एंट्री दा रूम वहां पर एक साइड पूरा पोडियम था एक साइड पूरा आर्मर स्टैंड था थो थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा था और मेरे बास और भी बहुत सारे ड्रागन स्केल्स थे तो और भी जाधा आर्मर बनाना था तो उसको वापस से थोड़ा सा चेंज करता हूँ और फिर पर सरकिट ने अपना काम कर लिया था टोटल 30 ड्रागन स्टील इंगट्स हो चुके थे मेरे पास जिसको मैं तूरत लेके जाता हूँ पूरा ड्रागन स्टील आर्मर बनाता हूँ एक एक स्वार्ड बनाता हूँ पिक एक्स नहीं बना पा था क्योंकि यहाँ पर खतम हो ज आगन के आर्मर एडी थे मेरे पास आइस फाइर दे एं लाइटनी ओसम और हाँ इहाँ पर मेरे पास एंचांटमेंट्मेंट्ट्स भी रेतया है तो मेरे जो लाइटनीग ड्रागन अड़ामर लगाता हूँ और एक्स में अफिशेंसी पॉर और यापास भी बहुत सारे ड लाइटनिंग ड्रागन का ड्रागन स्टील आर्मर उसको लगाता हूँ उसके बाद पूरा का पूरा ड्रागन स्केल आर्मर से भर देता हूँ चाहाँ लग रहा है और सारे के सारे पोडियम से जितनी इंपोर्टन और यूनिक चीज थी जो बहुत जादा वैल्यू करती है उ उसके बैक के लिए तो यहाँ पे मेरे पास आईरन अभी बचा नहीं था बढ़ आगे जाके उसको भी में दूँगा गैरेंटी अभी के लिए तो नहीं है मेरे पास अन फिर बेरा जो लाइटनिंग एक्स था उसको ट्राइगर ता हो ओ शेट यह तो थार के हैमर जासा है जिस भी तारगेट को मैं हिट करूँगा सीद्धा लाइटनिंग से स्ट्राइक करता है उसको ओ भाई और डैमेज तो देता ही देता है उपर उसको जला भी देता है तो यह लाइटनिंग के साथ फार ड्रागेन वाला भी काम करता है क्या ही ओसम चीज बना दिया है मैंने और बना इसका आ किसा डिशह करता हो या तो मेरे जो ड्रागेट एढ़े टार्गेट करता हो तो तो हम दोनों ही जल सकते और हम दोनों कोई डैमज होगा बढ़ ठीक है इतना ओसम सा चीज है इस तो रखने में मेरको कोई प्रॉब्लम नहीं जब मैं अकेला फाइट कर रहा हूंगा तब में इसको यूज कर सकता हूँ यहां पर मेरा जो वाच टावर ता हूँ जाता हूँ मैं थोड़ा सा बोन्स करने के लिए ताकि मेरा जो छोटु फायर ड्रागन उसको मैं बड़ा गर सकूँ बट वहाँ जाके रियालाइस करता हूँ मैंने लूटिंग थरीका स्वाट लाया है नहीं तो इसके लिए अब मे काव भीफ था नहीं तो उसको भी थोड़ा सा फार्म करना पड़ता था था यहां पर मेरे बास टोटल बार ड्रागन मिल था जिसको मैं लेके जाता और अपने चोटु ड्रागन को किला था एंड फाइनल यह 27 डेस का हो गया और स्टेज 2 का तो हुआ अटलिस कब से बिचा जा रहा रहता हु तब यहां पर बहुत सारे ड्रागन ने रेड कर दिया था ओ शिट मैं यहां से बाहर तक नहीं निकल पार था और बाहार निकला तो सब एक के बाद एक की माद पकड़के हुआ में लेके जा रहे तो और मेरे को मारने का ट्राइग और रहे थे बट एन ए तो इसलिए फिर मैंने ली फ्रोस्ट को जंग पर बुलाया और जैसे ली फ्रोस्ट ने जंग जॉइन किया हमारे लिए ये जंग थूड़ा सा इसी होने लग गया क्योंकि वो सबको फ्रीज कर रहा था और बाकी सारा काम मैं और अलेंटा देख ले रहे थे और जो भी फायर ड्रागन जक्मी हो रहे थे वो दूर जाके छुप जा रहे थे और खुब को हील कर रहे थे और ये मैंने होने दे सकता था वरना फिर से हमारे उपर इन लोग भारी पड़ जाते थे और शायद मर सकते थे लिक्स बिलकुल मैं नहीं लेना चाता था ना मेरे लिए ना इन मेरे ड्रागन के लिए तो इसके लिए मैं ली फ्रोस्ट और एलन टाउन के ओपर चले गए अटाक करने के लिए हाँ तू अकले लड़ ले लेवल 5 का ड्रेगन से लड़ ले अकले तू इतना दाम है ना तेरे में लेवल 3 का हो के मुझसे लड़ेगा हाँ मरने के एक्टिंग कर लो मुझे तो पता ही नहीं चलेगा और ही लो जाऊगे है ना मार, मार, मार के दिखा, नहीं हो रहा है, मार गया, उपसे लड़ेगा, तीन रात लड़ने के बाद, फाइनली फाइर ड्रेगन फाइट हम जीच चुके थे, और मेरे हापे ड्रेगन जक्मी हो गएती तो मैं उन्हें हील करने जाता हूँ, पर उसी वग्त हमारे उपर हो जात अरे मैं गिर के से किया, ओ शिट, अरे आइस ड्रेगन, बहुत स्ट्रोंग है लोग, छोड़, छोड़, फगए, आ तो इधर आ, इधर, मर, मर, गड़े का मुझ से, आना, आना, आ क्यो, मर, मर, बहा इधर से, नहीं, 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 यार किदर फज गया मैं फज गया, नही नहीं, नहीं, मैं फ्रीज नहीं होना जाता, नहीं, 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 बहुत, बहुत, अरे यार, पकड़ लिया, मर, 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 बहुत, और इसी तरह हम पुरा दिन आइस ड्रेगन से लड़ते र सारे lightning dragon ने attack कर दिया था अरे इन लोग तो ball strong है freeze हो, freeze हो freeze हो करके रुमार रोपना पड़ेगा तुम लोको आजा, freeze हो अरे नहीं मेरा ही dragon freeze हो गया sorry Alanta, sorry please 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 भग, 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 भग अरे यार तू आ बीच में तू लड़ने आ जॉम्बी इधर यहाँ पर ड्राइगन के साथ फाइट कर रहा हूँ भग आजा आजा लेवल 2 है ना तू फाइट करेगा लेवल 5 का डिफिट किया और तू क्या मारेगा भग इधर से आजा तू आ तू आ तू जॉम्बी तू लड़ ले गुसा मेरे सर के उपर तक चड़ गया था पर मुझसे ज़्यादा गुसा मेरे ड्राइगन्स थे यहाँ पर लाइटनीं ड्राइगन हवा में नहीं फाइट कर पा रहे थे तो दमीन में आके फाइट करने की कोशिश की यहाँ की जमीन पहले जैसे बिल्कुल नहीं रही पता नहीं कुछी दिनों के अंदर कितने प्रकार के कितने सारे ड्राइगन्स ने हमारे उपर अटैक कर दिया था पर आखिर में मैंने खुद को साबित कर दिखाया और ये गमासान यूद हम जीच चुके थे और बस इसी के साथ नहीं दिन की नहीं शुरुवात के साथ यहाँ के इंसान बिना कोई फिकर बिना कोई डर खुशी खुशी रह सकते थे और फिर मैं घर पे जाता हूँ मेरे ड्रागेंस का फेवरेट खाना लेने के लिए जो था ड्रागें मिल आज तो मैं उलों को पार्टी देने वाला था क्यूंकि भाई इतना बड़ा वार जो लड़े बिचारे कितने भूके हो गए रहे तो इसके लिए मैं घर पे जाता खाना लेने के लिए अरे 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 तो एलेंटा किया वाज इतना जोर से क्यों चिला है इसने क्या हो गया क्या हो गया क्या हो गया क्या हो गया क्रुक रुक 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 रु झाल झाल